Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो B.ED vs btc का जो मुद्दा है ये केवल आपको बिहार प्राथमिक शिक्षक भर्ती में नहीं, जो पहले भी भर्तियां हो चुकी हैं उसमें भी नया मुद्दा देखने को मिल रहा है कि फिर से जो है सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए हैं। B.ED के अभ्यर्थी स्पष्टीकरण के लिए आप जानते ही हैं याचिका दाखिल किए हैं, साथ में डीएलएड के स्टूडेंट्स भी एक बार दोबारा से सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल के लिए सुनवाई करने के लिए एक बार दोबारा से जा रहे हैं क्लैरिफिकेशन के लिए, ठीक है। तो ये मुद्दा जब से 11 अगस्त का जजमेंट आया है तब से खत्म होने के बजाय बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, अलग-अलग राज्यों में आप देख ही रहे हैं। साथ में UP नई, UP में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती से रिलेटेड एक इन्फॉर्मेशन आई है, वो भी मैं आपको बताना चाहूँगी। चैनल पे बने रहें, पूरी वीडियो देखिएगा क्योंकि वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप B.ED कर रहे हैं, आप डीएलएड कर रहे हैं, आप UP से हैं, आप बिहार से हैं, किसी भी स्टेट से हैं, क्योंकि आप भी जानते हैं कि अब आपको ऐसा नहीं है कि बिहार में अदर स्टेट वालों को मौका नहीं मिलेगा या UP में आने वाली जो वैकेंसीज है उसमें बिहार वालों को मौका नहीं मिलेगा, सभी को मौका मिलेगा। तो जितने भी स्टूडेंट B.ED डीएलएड कहीं ना कहीं इन सभी का जो, अ, प्रभाव है, इफेक्ट है, ये आपको देखने को मिलने वाला है, ठीक है, आने वाले कुछ दिनों में। तो ये इन्फॉर्मेशन मुझे आपको देनी है, तो चैनल से जुड़े रहें, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा सो that आपको ऐसे ही अपडेट मिलता रहे। सबसे पहले B.ED का जो मुद्दा है ना, किसके लिए ये लोग दोबारा से सुप्रीम कोर्ट में गए हैं वो मैं आपको बताना चाहूंगी। देखिए, पहले तो B.ED वाले अभ्यर्थी क्लैरिफिकेशन के लिए उन्होंने याचिका जो है दाखिल कर दी है, डीएलएड वाले भी कर दिए हैं। अब एक नया मुद्दा आया है, वो सुनिए। और आपको यहाँ पर दिख रहा होगा स्क्रीन पर याचिका किस लिए दाखिल की गई है कि शिक्षा मित्र जो है फिर सुप्रीम कोर्ट की शरण में पहुंचे हैं। अब क्यों पहुंचे हैं वो यहाँ पर आप ध्यान से देखिए। प्रयागराज परिषदीय स्कूलों में उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती, आप जानते ही हैं UP में यही लास्ट वैकेंसीज है, इसकी वैकेंसीज हुई थी, भर्ती हुई थी, इसके बाद से आज तक कोई भर्ती देखने को नहीं मिली है। उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती के तहत चयनित B.ED डिग्रीधारियों को बाहर करने की मांग को लेकर शिक्षा मित्रों ने सर्वोच्च न्यायालय में 304 पेज की याचिका दायर की है। शिक्षा मित्रों का तर्क है कि B.ED डिग्रीधारियों के भर्ती में शामिल होने से कट ऑफ बढ़ने से उनका चयन नहीं हो सका था। अब इसका क्या मतलब है वो यहाँ पर सुनिए। B.ED डिग्रीधारी जो है वो B.ED डिग्रीधारियों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुंचे शिक्षा मित्र, शिक्षक भर्ती में चयनितों को बाहर करने की मांग। यहाँ पर देखिए क्या है रीजन। देखिए 2018 के गजट को सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया है और 2019 में वैकेंसीज हुई थी और हर राज्य में देखने को मिल रहा है कि जहां पर भी 2018 के बाद से जो भी वैकेंसीज हुई हैं उसके खिलाफ लोग जो है सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने 2018 के गजट को रद्द कर दिया है। उसी का यहाँ पर आपको प्रभाव देखने को मिल रहा है। कक्षा 1 से 5 तक की शिक्षक भर्ती में B.ED डिग्रीधारियों को शामिल करने की एनसीटी की 28 जून 2018 की अधिसूचना पिछले महीने 11 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट से खारिज होने के बाद नए सिरे से कानूनी लड़ाई शुरू हो गई है। एनसीटी की अधिसूचना के आधार पर उत्तर प्रदेश के परिषदीय स्कूलों में उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती के तहत चयनित B.ED डिग्रीधारियों को बाहर करने की मांग को लेकर शिक्षा मित्रों ने सर्वोच्च न्यायालय में 304 पेज की याचिका दायर की है। शिक्षा मित्रों का तर्क है कि वह प्राथमिक स्तर की शिक्षक पात्रता परीक्षा पास हैं, मतलब वो टीईटी पास हैं, और वह उनहत्तर हजार भर्ती के लिए 2019 में आयोजित शिक्षक भर्ती परीक्षा में 40-45, यहाँ पर देखिए 40-45% अंक या अधिक प्राप्त, अधिक जो है प्राप्त करने वाले बत्तीस हजार छह सौ उनतीस अभ्यर्थियों में शामिल थे। देखिए, आप जानते हैं कि सुपर टेट हुआ था तो वहां पे एक मिनिमम जो है क्राइटेरिया फिक्स किया गया था कि इतने पे आप पास हैं। तो शिक्षा मित्र जो है वो पास तो हो गए थे, बट कट ऑफ ज़्यादा चला गया था, जिसकी वजह से वो बाहर हो गए हैं। ठीक है, तो ये इनका तर्क है कि हम उतने, हम टेट भी पास हैं, हम जो 40-45% अंक या उससे अधिक वाले हम पास कर लिए हैं, ऐसे बत्तीस हज़ार छः सौ उनतीस अभ्यर्थी हैं, लेकिन B.ED वाले शामिल हो गए थे तो कट ऑफ ऑब्वियस ही बात है, ज़्यादा बच्चे रहेंगे तो कट ऑफ ज़्यादा जाएगा, और ये पास होने के बाद से भी ये बाहर हो गए। तो यही बता रहे हैं कि B.ED अभ्यर्थियों के शामिल होने के कारण, यहाँ पर देखिए ये लाइन पूरा पैराग्राफ देखिएगा, शिक्षक भर्ती परीक्षा में अभ्यर्थियों की संख्या और कट ऑफ बढ़ने के कारण उनका चयन नहीं हो सका था। अब चूंकि एनसीटी की अधिसूचना खारिज हो चुकी है, इसीलिए उसके आधार पर B.ED डिग्रीधारियों का चयन जो है ये रद्द कराना चाहते हैं। टीटे टेट पास है पैंतालीस हजार शिक्षा मित्र। शिक्षा मित्रों का दावा है कि जुलाई 2017 में 1.37 लाख शिक्षा मित्रों का सहायक अध्यापक पद पर समायोजन निरस्त होने के बाद बड़ी संख्या में शिक्षा मित्रों ने पढ़ाई करके टेट पास कर ली थी, लेकिन शिक्षक भर्ती के अलग से परीक्षा लागू होने के कारण तकरीबन पैंतालीस हजार से अधिक टेट पास शिक्षा मित्र आज तक सहायक अध्यापक नहीं बन सके हैं। और आप जानते हैं शिक्षा मित्रों के साथ क्या होता है कि सरकार ने तो शिक्षा मंत्रों मित्रों को सहायक अध्यापक मान लिया है, इनसे पूरा काम कराते हैं, बट इनकी सैलरी आप देखिए एक टीचर के कंपेयर में इनकी सैलरी बहुत कम है। इनका सिंपल सा एक तर्क है कि हम टेट भी पास हैं, हमारे सुपर टेट में नंबर भी हैं, बट B.ED डिग्रीधारी भी इसमें जुड़ गए, जिसकी वजह से कट ऑफ ज़्यादा हो गया और हम परीक्षा से बाहर हो गए। तो जब supremecourt ने 2018 के गजट को रद्द कर दिया है तो हमारे हक का अवहेलना हो रहा है और हमें हमारा हक मिलना चाहिए, इसीलिए शिक्षा मित्र जो है supremecourt पहुंच चुके हैं। ये हर जगह देखने को मिल रहा है। अब UP में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की बात कर लेते हैं। जैसा कि बिहार एक ऐसा राज्य बन चुका है जहां पर बैक टू बैक आपको भर्तियां देखने को मिल रही है। एक भर्ती चल रही है B.Ed vs btc का विवाद, मौजूद गवर्नमेंट जो है भर्ती निकाल रही है, आप देख सकते हैं, और काफी अच्छा है। चलो कम से कम चुनाव के ही बहाने भर्तियां तो आ रही हैं, अदरवाइज आप देखिए अलग अलग राज्य में चुनाव खत्म हो जाता है, भर्ती का कोई मतलब नहीं है। वैसा ही एक राज्य है उत्तर प्रदेश। नए शिक्षा आयोग का गठन में ही इतना समय लग रहा है, राज्यपाल की स्वीकृति मिल गई, बिल्डिंग नहीं बन पा रहे हैं, सदस्य नहीं बन पा रहे हैं, मतलब बताओ नया शिक्षा आयोग के गठन में देरी से फंसेगी शिक्षक भर्ती, ये गठन ही नहीं हो पा रहा है। मुझे तो ऐसा लगता है कि ये नाम का ही है नया शिक्षा सेवा चयन आयोग, 2-3 साल इसको लग जाएंगे बनने में। सोचिए कितनी शर्म की बात है कि एक UP एक ऐसा राज्य है जहां के सारे स्टूडेंट्स परेशान होके बिहार में जाते हैं, रात भर प्लेटफॉर्म पे सोते हैं, बट इनको कोई मतलब नहीं है। इन्हें पता तो चलता ही है, न्यूज़पेपर तो पढ़ते ही होंगे, मीडिया में तो देखते ही होंगे, बट इनको कोई मतलब नहीं है। आगामी चुनावी, चुनाव तिथि घोषित होते ही, और आप जानते हैं कि 2024 में लोकसभा का चुनाव है, जैसे ही तिथि घोषित होगी आचार संहिता लग जाएगा और आचार संहिता एक बार लग गया कोई विज्ञापन नया जारी नहीं हो सकता है। ठीक है, आप मुझे प्लीज़ बताइएगा कि इस पर क्या करना चाहिए आगे, क्योंकि देखो भर्ती लानी जरूरी है, नहीं तो आप हर साल इतने सारे डीएलएड वाले बच्चे इकट्ठा हो जाएंगे, B.ED वाले बच्चे इकट्ठा हो जाएंगे, कम से कम one two five six two eight भर्ती तो निकालो। नए शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन से संबंधित विधेयक को पारित हुए माह भर हो गए हैं, लेकिन आयोग के गठन की प्रक्रिया अब तक शुरू नहीं हो पाई है। यह साल बीतने में सिर्फ साढ़े तीन महीने बाकी हैं और अगले वर्ष लोकसभा का चुनाव है। अगर आयोग जल्द क्रियाशील नहीं हुआ तो आगामी शिक्षक भर्तियों में चुनाव आचार संहिता का अड़ंगा लग सकता है। और ये आप जानते हैं, जब पाँच साल का इनका योगी जी का जब चुनाव था उस समय भी यही हुआ था, भर्ती ऐसा लग रहा था कि आने ही वाली है, तब तक आचार संहिता लग गया और सत्रह हजार का आज तक कोई पता नहीं चला। प्रदेश के अशासकीय सहायता प्रताप, प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में टीजीटी पीजीटी के चार हजार एक सौ तिरसठ पदों पर भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया 2022 में ही हो चुकी है। बताइए, स्टूडेंट ने 2022 में आवेदन कर लिया है बट अभी तक इनका एग्जाम ही नहीं हुआ है। नए आयोग के गठन के इंतजार में यह भर्ती फंसी हुई है। भर्ती प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, इसलिए आचार संहिता का इस पर असर नहीं पड़ेगा। लेकिन क्योंकि देखो एक बार विज्ञापन निकल जाता है ना तो फिर उसका आचार संहिता का उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, विज्ञापन निकलना जरूरी है। लेकिन आचार संहिता लागू होने के बाद नई भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हो सकता है, ये रूल होता है। ठीक है, और शासकीय माध्यमिक विद्यालयों जितने पदों पर भर्ती प्रक्रिया चल रही है उसे तीन गुना अधिक पद रिक्त पड़े हैं। अगर पूर्व की भांति माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग के पास ही इस भर्ती की जिम्मेदारी होती तो अब तक बाईस वाली भर्ती पूरी हो गई होती। जी हाँ, ये बात सही है। ये नया शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन मुझे लगता है एग्जाम ना कराने के लिए हुआ है। ठीक है, और नए पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन भी जारी हो गया होता। आयोग का गठन समय से हुआ नहीं तो नई भर्ती के लिए लंबा इंतजार करना होगा फिर से एक बार। और बहुत सारे लोग ओवरएज हो रहे हैं लेकिन गवर्नमेंट को कोई मतलब नहीं है। यही हाल अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालयों का भी है। अशासकीय महाविद्यालयों में भी असिस्टेंट प्रोफेसर के एक हजार सत्रह पदों पर भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया अगस्त 2022 में पूरी हो चुकी थी। पिछले वर्ष, पिछले साल और इस वर्ष जून में बड़ी संख्या में शिक्षकों के रिटायर होने के बाद भी अभी तक भर्ती के बारे में कोई अता पता नहीं है। तो UP की गवर्नमेंट स्टूडेंट के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोच रही है। नया शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन नहीं हो रहा है, बट अगर कोई चुनावी मुद्दा होता तो उसका एक सेकंड, एक मिनट लगता, एक दिन लगता, शायद सारी चीज़ें स्मूथली हो जाती। बट ये स्टूडेंट के फ्यूचर का सवाल है, इसके बारे में कोई नहीं सोचता है। तो यही हाल है UP का। और एक तरफ बिहार से तो कम से कम सीख लेना चाहिए कि बैक टू बैक दोबारा से डेढ़ लाख भर्ती आने वाली है, सोचिए। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी, पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.